Hello friends, welcome to Science Magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हीट एंड टेम्परेचर, ऊष्मा एवं तापमान, बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। इससे आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। सर आप लोगों को पता ही है, ठीक है, जिनको नहीं पता मैं आप लोगों को फिर से बता दूं कि जो आप लोगों का ALP Technician के जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो जीडीसी वाले बच्चे हो चाहे कोई सी भी हो, बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों इसका जब आप लोग सिलेबस देखोगे यहां पर लिखा हुआ है हीट एंड टेम्परेचर, ऊष्मा एवं तापमान। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस टॉपिक की। गुड मॉर्निंग आप सभी को। और दोस्तों 15 अगस्त को सुबह 10 बजे आप लोग रेडी रहिए बुक लॉन्चिंग के लिए, है ना। तो बुक लॉन्चिंग हो रही है अपनी 15 अगस्त सुबह 10 बजे, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं हीट एंड टेम्परेचर, ऊष्मा एवं तापमान की। चलिए दोस्तों आप मुझे बताइए क्या होता है हीट, क्या होता है टेम्परेचर, आपको क्या पता है हीट और टेम्परेचर के बारे में? तो देखिए आप लोगों का जनरली ये जवाब आएगा कि सर जो टेम्परेचर होता है ना वो डिग्री ऑफ हॉटनेस बताता है। मतलब अगर किसी का टेम्परेचर ज्यादा है तो वह बहुत ज्यादा हॉट है, अगर किसी का टेम्परेचर कम है तो वो हॉट नहीं है, आप लोग बोल सकते हो वो कोल्ड है, ठीक है। यही मतलब आप लोग जनरली बताते हो। बट दोस्तों एक्चुअली में इसमें आप लोगों को थोड़ा सा अंदर घुसना पड़ेगा, आपको पता पड़ेगा एक्चुअली में टेम्परेचर बताता क्या है। चलिए तो हीट के बारे में थोड़ा सा हम लोग समझते हैं बेसिक कि यार हीट क्या है। देखो दोस्तों एक्चुअली में आपके आसपास में कोई भी मैटर हो, ठीक है, कोई भी पदार्थ हो आप लोगों के आसपास में, जैसे मैंने बोला कि ये क्या है, एक लोहे की रॉड है, लोहे की एक छड़ है। दोस्तों कोई भी पदार्थ हो ना वो बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बना होता है। क्या आप लोगों को पता है? हाँ सर, वो बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बना होता है। इन पार्टिकल्स को हम लोग क्या बोलते हैं? एटम बोलते हैं, और हिंदी में बोलते हैं इसे परमाणु। हिंदी में क्या बोलते हैं? परमाणु बोलते हैं, ठीक है। अब होता क्या है कि जो ये एटम्स होते हैं, या कोई कोई आप लोगों का होता है जो मॉलिक्यूल से मिलके बने होते हैं, मतलब एटम जुड़ के मॉलिक्यूल्स बना लेते हैं, फिर मॉलिक्यूल से आप लोगों का वो बनता है, ठीक है। तो होता क्या है यार, ये जो एटम्स है, ये जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, ये वाइब्रेट करते रहते हैं। जैसे मान लो ये कंटेनर है, इस कंटेनर के अंदर आप लोगों ने कोई गैस भर दी, जैसे मान लो कौन सी गैस भर दी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस भर दी। दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड गैस का एक जब मॉलिक्यूल लोगे, अणु लोगे, अणु किसको बोलते हो, जो परमाणु से मिलकर बनता है, तो ये किससे मिलकर बना हुआ है, दो ऑक्सीजन के परमाणु और एक कार्बन के परमाणु से। बहुत बढ़िया।
अगर मान लो आप लोग हीलियम गैस लेते तो आपको पता है हीलियम एटॉमिक फॉर्म में ही मिलेगा आपको, ये अक्रिय होता है, किसी से और नहीं जुड़, किसी से और से अभिक्रिया नहीं करता, अकेला एटम आपको मिल जाएगा। तो कोई सी भी गैस भरी हो तो उसके या तो एटम होंगे, मॉलिक्यूल होंगे। तो दोस्तों एटम या मॉलिक्यूल अपनी जगह पर हिलते रहते हैं, वाइब्रेट करते रहते हैं। जैसे अगर हम लोग बात करें आयरन में जो एटम्स होंगे ये भी वाइब्रेट करते रहते हैं। अब आप लोग बोलेंगे सर मुझे तो दिखते ही नहीं है। अरे दोस्तों ये आप लोग अपनी आंखों से नहीं देख पाते, इतना इतना कम होता है ये ना, अपनी जगह पर हिलते रहते हैं, वाइब्रेट करते रहते हैं, बहुत बढ़िया, कंपन करते रहते हैं, बहुत बढ़िया। तो एक्चुअली में अगर ये वाइब्रेट कर रहे हैं, अगर ये हिल रहे हैं, तो जरूर इनके पास में कोई ना कोई एनर्जी होगी, तभी तो वाइब्रेट कर रहे होंगे। दोस्तों इसी एनर्जी को हम लोग क्या बोलते हैं, हीट एनर्जी बोलते हैं, उष्मीय ऊर्जा बोलते हैं। तो हीट क्या है, एक प्रकार की एनर्जी है। तो जिस सब्सटेंस के पास में जितनी ज्यादा हीट होगी उसके एटम, उसके मॉलिक्यूल उतने ही ज्यादा क्या करेंगे, वाइब्रेट करेंगे। या फिर मैं इसको ऐसे बोल सकता हूं कि अगर मैं इसको हीट दूंगा तो इसके एटम्स या इसके मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, वाइब्रेट करेंगे, कंपन करेंगे। दोस्तों इतनी सी बात समझ में आ गई क्या, समझ में आ गई क्या? चलिए बहुत बढ़िया। अब बात करते हैं नेक्स्ट, ठीक है, कि मतलब जैसे मैंने आपको वही बताया कि अगर आप लोग किसी को हीट दोगे ना तो उसके जो एटम्स होंगे, परमाणु जो होंगे, वो क्या करेंगे, वाइब्रेट करेंगे। सर करके बताओ। देखो जैसे मान लो ये आप लोगों का क्या था, कोई रॉड थी, किसी की भी रॉड मान लो, है ना, आयरन की मान लो, गोल्ड की मान लो, तो आपको पता है कोई भी पदार्थ बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बना होता है, तो ये भी बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बना हुआ है, जिसे आप लोग एटम बोल रहे हैं। दोस्तों जैसे आप लोगों ने हीट दी ना, तो पहले जो एनर्जी गई वो इन वाले एटम के पास में गई, तो ये क्या कर रहे हैं, वाइब्रेट कर रहे हैं, कंपन कर, अभी रुक दो, ये देखो पहले ये वाइब्रेट करे, फिर इसने पास वाले को टक्कर मारी, फिर इसने पास वाले को टक्कर मारी, फिर इसने पास वाले को टक्कर मारी, फिर इसने पास वाले को टक्कर मारी। तो जो हीट, जो उष्मा आप लोगों ने यहां पर दी थी वो यहां पर पहुंच गई। तो पहले ये गर्म हुआ, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, ऐसे गर्म होगा। तो आप लोग बोल सकते हो जब आप लोग हीट देते हो ना तो क्या होता है, एटम का वाइब्रेशन बढ़ता है, परमाणु का वाइब्रेशन यानी कंपन बढ़ता है। अब दोस्तों क्वेश्चन आता है कि सर हीट देने से क्या-क्या प्रभाव पड़ सकते हैं, क्या-क्या इफेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। चलो तो दोस्तों हीट के कई, जब आप लोग किसी को भी हीट देते हो ना तो उसके कई क्या हो सकते हैं, उसमें कई चेंज आ सकते हैं, उसमें कई परिवर्तन आ सकते हैं। जैसे मान लो मैंने बोला कि यार मेरे पास में कोई लकड़ी का टुकड़ा है, तो जब आप लोग उसको गर्म करोगे, उसके हीट दोगे, तो इससे लकड़ी में क्या-क्या चेंज आ सकते हैं, आप मुझे खुद बताइए। या मैं आपको बोलूं कि मेरे पास में एक लोहे का टुकड़ा है, आपने इसको हीट दी, इसको गर्म करा, तो उसमें क्या-क्या चेंज आ सकते हैं बताओ, बताओ। तो दोस्तों बेसिकली हम लोग डेली लाइफ में जो देखते हैं ना, डेली लाइफ में अपने दैनिक जीवन में, आप लोग यार कई बार आप लोगों ने यूज करा है, मान लो पानी को जब आप लोग हीट दोगे तो उससे क्या देखने को मिलेगा। तो आप लोग डेली लाइफ में जो आप लोग देखते हो उसके आधार पे, है ना, मैं आपको सिंपल से बता दूं, हम लोग तीन प्रकार के परिवर्तन देखते हैं, ठीक है। पहला परिवर्तन दोस्तों, उसमें एक्सपेंशन होगा, उसमें प्रसार होगा, उसमें विस्तार होगा। सर कैसे समझ में नहीं आया, आप लोग देख लेना, कोई आप लोग मेटल का टुकड़ा लेना, कोई सा भी मेटल ले लेना, कोई सी भी धातु का टुकड़ा ले लेना, जब आप लोग इसको गर्म करोगे तो थोड़ा फैलेगा क्या ये, इसमें एक्सपेंशन होगा क्या बताओ सर? चाहे आप लोग किसी गैस को गर्म कर लो उसमें भी एक्सपेंशन होगा, लिक्विड को गर्म कर लो उसमें भी एक्सपेंशन होगा। तो हाँ सर, पहली चीज हम लोगों को देखने को मिलती है एक्सपेंशन। दोस्तों दूसरी बात करते हैं, क्या उस हीट देने से क्या उसके टेम्परेचर में वृद्धि होती है क्या? आप लोगों ने दोस्तों रसोई में आप लोगों ने पानी रख रखा है, जब आप लोग उसको हीट दे रहे हो तो उसका टेम्परेचर बढ़ेगा ना। आप लोग पहले हाथ लगा आसानी से लगा सकते थे, बट जब आपने हीट दे दी बहुत सारी तो हाथ लगा नहीं सकते क्योंकि उसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो गया। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? अरे बताओ, बताते नहीं हो, ठीक है। और क्या प्रभाव पड़ सकता है बताओ सर? उसकी अवस्था में परिवर्तन आ सकता है। अवस्था में परिवर्तन कैसे? जैसे मान लो कोई गोल्ड था, आपने इसको बहुत सारा हीट दी, गोल्ड आप लोगों का मेल्ट हो गया, लिक्विड स्टेट में आ गया। जैसे बर्फ थी, आइस थी, बर्फ के टुकड़े थे, पहले जो पानी था वो आपका सॉलिड स्टेट में था, है ना। बर्फ में क्या होता है, ठोस अवस्था ही तो होती है बर्फ। जब आप लोगों ने इसको बहुत ज्यादा हीट दी तो इससे क्या बन गया, लिक्विड बन गया। और हीट दी तो ये क्या बन गया, वाष्प बन गया। समझ में आई या नहीं आई बात बताओ? ठीक है, बिल्कुल सर, आ जाओ। बात करते हैं दोस्तों, एक एक चीज को हम लोग समझते हैं। सबसे पहले समझते हैं एक्सपेंशन को, ठीक है। क्लियर है क्या? मतलब जो आप लोग हीट दे रहे हो ना, जो हीट एनर्जी दे रहे हो, it causes expansion in solid. ठोस में भी आप लोगों को पता है एक्सपेंशन होता है, लिक्विड में भी होता है, गैस में भी होता है। अब आप लोग इस चीज को ऐसे देखो, प्लीज मेरी बात को ध्यान से समझो। आपने देखा होगा ये पटरियों के बीच में गैप रखा जाता है, रखा जाता है क्या? अरे रखा जाता है क्या बताओ? रखा जाता है क्या? रखा जाता है क्या? रखा जाता है क्या? बिल्कुल रखा जाता है दोस्तों। ये क्यों रखा जाता है? क्योंकि यार गर्मियों के दिनों में यार मई जून जुलाई में यार टेम्परेचर, मतलब आप ये मानो बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, जिसकी वजह से सन से बहुत ज़्यादा हीट मिलती है। दोस्तों हीट की वजह से मैंने आपको बोला कोई भी चीज़ एक्सपेंड करेगी तो दोस्तों ये भी एक्सपेंड करेगा, तो एक्सपेंड करने के लिए जगह तो मिलनी चाहिए ना, इसलिए थोड़ा सा गैप रख रखा है कि अगर ये एक्सपेंड करेगी भी तो जगह मिल जाए। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा, सर ऐसा रखा क्यों, क्यों दिमाग लगा रहे हो? सर सिंपल सी मान लो ये लो, मान लो ये पटरी है, ऐसे कैसे रख देते, क्या दिक्कत है? दोस्तों होता क्या है समझो, मान लो ये इसका एंड पॉइंट है, यहां से मान लो फिक्स है एक पटरी, ठीक है, ये जो पटरी है यहां से फिक्स कर दिया आपने और यहां से भी फिक्स कर दिया आपने, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अरे समझे या नहीं समझे यार, बोलते नहीं हो आप, मत बोलो मेरे क्या।
हाँ ना, कुछ भी जवाब नहीं देते। एमएसडीजी बोल रहे हैं सर वीडियो में एक गोली में दो शिकार करे हैं, बताओ कैसे, बताओ। हाँ पहले ही मैं बात करता हूं, अब मान लीजिए आप बोल रहे हो सर हम गैप भी नहीं छोड़ेंगे, हम तो सीधी किसे रख देंगे, सर क्यों रखा? दोस्तों चीज समझो, हीट तो इसको तब भी मिलेगी, अब ये एक्सपेंड करना चाहेगा, आपने दोनों तरफ से इसको लॉक कर दिया, इसकी वजह से दोस्तों इंटरनल क्या डेवलप हो जाएगा, इंटरनल स्ट्रेस। दोस्तों ये हम लोग पढ़ेंगे मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, जो आप लोगों के सीबीटी टू वाले बच्चे RRB JE की जो तैयारी कर रहे हैं, इंटरनल स्ट्रेस डेवलप होगा। इंजी-, सिविल इंजीनियरिंग वाले बच्चे भी जानते हैं इंटरनल स्ट्रेस डेवलप होने की वजह से इसमें क्रैक आ जाएंगे। तो पहले से दोस्तों जगह छोड़ के रखो, ज्यादा वो मत बनो, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कि दोस्तों क्या सर ये एक्सपेंशन लिक्विड में भी होता है क्या? बिल्कुल होता है। गैस में भी होता है क्या? बिल्कुल होता है यार। लिक्विड को जब आप लोग गर्म करोगे, हीट दोगे तो वो उबलता है क्या? एक्सपेंशन हो रहा है क्या? देखो वॉल्यूम कितना ज्यादा बढ़ गया, बिल्कुल सर ऐसा हो रहा है। तो कहने की बात यह है कि सर एक्सपेंशन तो तीनों में हो रहा है, सबसे ज्यादा किसमें होता है दोस्तों? सबसे ज्यादा होता है गैस में। कौन इसका कारण बताएगा कि यार गैस में सबसे ज्यादा एक्सपेंशन होता है, देन फिर लिक्विड में, सबसे कम एक्सपेंशन जो होगा ना वो सॉलिड में होगा। क्यों होगा? आप लोग एक चीज देखो, जैसे मान लो आपने एक बर्तन लिया, इस बर्तन में क्या लिया, पानी लिया। दोस्तों इसको हीट देख रहे, दे रहे हो आप लोग, देख तो पानी उबल के यहां तक आ जाता है ना, देखो यहां तक, यानी एक्सपेंशन हो गया, पहले यहां तक ही था, अब यहां तक आ गया। दोस्तों क्या अब आप लोग एक काम करो, अब एक लोहे की रॉड रखो, तो जब आप लोग इसको हीट दोगे गर्म हो जाएगी। दोस्तों एक्सपेंशन इतना ज्यादा नहीं हो जाएगा कि इतना बढ़ गया ये, बहुत कम आपको देखने को मिलेगा। हाँ बहुत ज्यादा टेम्परेचर दोगे तब ज्यादा एक्सपेंशन होगा, लेकिन एक अगर मैं बोलूं एक पर्टिकुलर टेम्परेचर देने पे सॉलिड में, लिक्विड में, गैस में, किसमें ज्यादा एक्सपेंशन होगा? गैस में होगा, फिर लिक्विड में, फिर सॉलिड में। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि सॉलिड में जो एटम्स होते हैं ना वो आपस में एक दूसरे से बहुत अच्छे से बंधे होते हैं, तो आपस में बहुत ज्यादा दूर नहीं जा सकते, जबकि गैस में वैसे दूर दूर होते हैं। ये हीट दोगे और दूर दूर हो जाएंगे, एक्सपेंशन हो जाएगा, विस्तार हो जाएगा। क्या दिक्कत है दोस्तों, क्लियर है क्या? ठीक है, आ जाओ। अब इस हीट के क्या-क्या इफेक्ट होते हैं डेली लाइफ में आप लोगों को बताता हूं। देखो आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है, ये देखो बिजली की तार आप लोगों ने देखा होगा ना, देखा ना। अब देखो दिन में तो क्या होती है, गर्मी होती है, गर्मी की होने की वजह से ये एक्सपेंड होंगे, बहुत बढ़िया। रात में दोस्तों टेम्परेचर कम होता है, आप ये मान लो इनमें से किसी ने हीट निकाल ली, जिसकी वजह से इसमें थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्शन होता है। तो इसलिए दोस्तों तारों, तार होते हैं थोड़े से ढीले छोड़े जाते हैं, क्योंकि अगर आपने बिल्कुल टाइट कर दिया तो दोस्तों जब बहुत ज्यादा सर्दी होगी या रात के समय बात करें टेम्परेचर कम होने की वजह से इसमें कॉन्ट्रैक्शन होगा, कॉन्ट्रैक्शन होने की वजह से दोस्तों तार टूट सकते हैं, इसलिए क्या छोड़े जाते हैं, ढीले छोड़े जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप लोग ज्यादा टाइट नहीं लगाओगे। अगर आपने इनको बहुत ज्यादा टाइट सेट कर दिया ना तो ठंड के समय जब ठंड के जो रात होती है ना उसमें इतना कॉन्ट्रैक्शन होगा तार टूट जाएंगे यार। अब ऐसे थोड़ी गर्मियों में अलग लगाए, सर्दियों में अलग लगाए। समझ गए बात को, क्लियर है या नहीं है?
चलिए आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पे। चलिए अब एक छोटी सी चीज राइज इन टेम्परेचर के बारे में समझते हैं। आपने ये तो बता दिया एक्सपेंशन होता है, विस्तार होता है, लेकिन यार टेम्परेचर में राइज भी तो होता है। देखो दोस्तों टेम्परेचर में राइज हो रहा है, बहुत अच्छी बात है। तो होता क्या है, देखो समझो मेरी बात को, जैसे अगर एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं हम लोग, वाटर का लेते हैं, ठीक है, यहां पर आप लोग ले लो वाटर का। तो जब आपने वाटर को हीट दी ना, तो वाटर के जो मॉलिक्यूल्स होंगे ना, H two O, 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 ये क्या करेंगे दोस्तों, उस हीट को एब्जॉर्ब करेंगे, उस हीट को रिसीव करेंगे। दोस्तों इससे करने से क्या होंगे, इस मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। जैसे पहले जिस गति से, जिस एनर्जी से गति कर रहे थे, अब ज्यादा एनर्जी से क्या करेंगे, गति करेंगे। तो बेसिकली जब मॉलिक्यूल्स रिसीव मोर एनर्जी, जितना ज्यादा हीट दोगे, जितना ज्यादा एनर्जी रिलीज करेंगे, उनका टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि टेम्परेचर होता क्या है, किसी पदार्थ का टेम्परेचर होता क्या है, उसके जो पार्टिकल्स होते हैं, उसके जो कण होते हैं ना, उनकी एवरेज काइनेटिक एनर्जी, उनकी एवरेज काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा। दोस्तों अगर किसी का टेम्परेचर ज्यादा है तो उसके मॉलिक्यूल्स ऑब्वियसली उनकी गतिज ऊर्जा क्या है, ज्यादा है। क्लियर है? ठीक है, आ जाओ, बहुत बढ़िया। चलो ठीक है, तो हम लोगों को हम साफ बोल सकते हैं कि हीट इंक्रीज करने से दोस्तों उसके मॉलिक्यूल्स की एनर्जी बढ़ेगी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, और काइनेटिक एनर्जी को तो क्या बोल रहे हो, टेम्परेचर बोल रहे हो, तो आप लोग बोल सकते हो टेम्परेचर बढ़ेगा। चलो अब मैंने आप लोगों को तीन प्रभाव बताए थे। सबसे पहले एक्सपेंशन, दूसरा क्या हो सकता है, टेम्परेचर में चेंज हो सकता है, तीसरा मैंने आप लोगों को बताया था अवस्था में परिवर्तन होगा। तो ऑब्वियसली अवस्था में परिवर्तन तो बच्चों वाली चीज है, मैं क्या बताऊं इसमें कि जैसे मान लो बर्फ है, आपने इसको हीट दी, मेल्ट हो जाएगा, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा, और हीट दी दोस्तों आप लोगों का ये जो पानी है वो क्या बन जाएगा, गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। या दोस्तों कोई गैस है, इससे हीट निकाल दी तो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। दोस्तों जब आप लोग किसी पानी को फ्रिज में रखते हो, रेफ्रिजरेटर में रखते हो, उसमें बर्फ जम जाती है ना, क्यों? क्योंकि आप लोगों का रेफ्रिजरेटर उसमें से क्या निकाल रहा है, हीट निकाल रहा है। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं ट्रांसफर ऑफ हीट। ठीक है, देखो देखो कभी भी हीट का ट्रांसफर जो होता है ना, वो बेसिकली टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से होता है। क्लियर है क्या? ठीक है, टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से होता है। सर समझ में नहीं आया, थोड़ा सा समझाइए। देखो जैसे मान लीजिए आप लोग पढ़ाई कर रहे हो, ऑब्वियसली पढ़ाई करते ही हो आप लोग, दिन रात मेहनत कर ही रहे हो, तो ये आपके पास में क्या है, एक कप है, एक कप है, ठीक है, चाय का कप है, आपकी माताजी आपके लिए रखे गई कि बेटा पढ़ाई कर रहे हो, लो चाय पियो आप, है ना। तो आप लोगों को पता है चाय बहुत गर्म होती है, इसका टेम्परेचर हम लोग मान लेते हैं कितना है, 70 डिग्री सेल्सियस है। ठीक है दोस्तों, बाहर आप लोग कहीं पर भी रह रहे हो, पटना में रह रहे हो, जयपुर में रह रहे हो, दिल्ली में रह रहे हो, मुंबई में रह रहे हो, बाहर का एक टेम्परेचर मान लेते हैं। सर अभी मान लो बाहर का चल रहा है कितना, मान ले मान लो 30 डिग्री सेल्सियस है ना, 30 डिग्री सेल्सियस चल रहा है। तो आप लोग बताइए इसका टेम्परेचर 70 है, इसका 30 है, तो जब भी टेम्परेचर का डिफरेंस होगा हीट का क्या होगा, फ्लो होगा। देखो इसका टेम्परेचर ज्यादा है, इसका मतलब इसके पास में हीट की मात्रा ज्यादा है, इसका टेम्परेचर कम है यानी यहां पर हीट कम है। तो दोस्तों नेचर हमेशा क्या करती है, बैलेंस करने की कोशिश करती है।
कि कोई भी अपने आप को वो नहीं समझे, है ना। जैसे आजकल कोई लोग समझते हैं मैं ही हूं सबसे बड़ा, मैं ही हूं, अरे यार अपन कुछ भी नहीं है, सब बराबर है अपन, ठीक है, सब बराबर है। तो सेम दोस्तों ये चाय के कप ने बोला मेरा तापमान ज्यादा है, नेचर ने बोला अच्छा ले दोस्तों इसे हीट निकाल के इसको देना स्टार्ट कर देगी, ठीक है। तो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर पे हीट का फ्लो होता है। अब सर इससे क्या होगा, इससे हीट जा रही है तो उसका तापमान कम होगा, 70 से 60, 60 से 50, 50 से 40, 40 से 30। अब आप लोग बोलेंगे सर इसका तापमान अगर कम हो रहा है तो सर इसका बढ़ भी रहा होगा ना, बिल्कुल सही बात है। लेकिन दोस्तों आप लोग मुझे बताइए, समुद्र में अगर आप लोग एक बाल्टी पानी की डाल के आ जाओगे तो समुद्र को कुछ फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पता फर्क पड़ेगा। तो दोस्तों ये चाय के ब-, जैसे मान लो मेरे हाथ में चाय का कप है, इसके बाहर दोस्तों पूरा ये जो एटमोस्फेयर सराउंडिंग है उसमें से थोड़ी सी हीट चल जाएगी तो ऐसे थोड़ी तापमान बढ़ जाएगा यार। अमेरिका में न्यूज आ गई कि भारत के एक बच्चे ने चाय रख दी, चाय पी नहीं, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग होगी, तापमान बढ़ गया। ऐसा हो सकता है क्या दोस्तों? नहीं हो सकता। समझ में आ गई क्या बात को? क्योंकि इतना बड़ा वो है यार, आपकी छोटी सी हीट से उसको क्या प्रभाव पड़ेगा। तो इसका ताप इस पे जरूर प्रभाव पड़ जाएगा, 70 से 60, 60 से 50। तो दोस्तों बहुत सारे आप में से लोग हैं जो आपके कई दोस्त ऐसे हैं जो आपको पढ़ाई से भटकाता है, क्योंकि यार उनको तो कोई जरूरत है ही नहीं। उनके जो माता पिता है वो आराम से वेल सेटल्ड है, वो बच्चों को भी वेल सेटल्ड कर लिया उसने, सारी मजे कर रहा है वो, उसके मान लो नौकरी लगे नहीं लगे उसको कुछ फर्क नहीं पड़ता मान लो ये। बट दोस्तों आपके जरूर फर्क पड़ जाएगा, समझ रहे हो बात को? अगर आप नहीं पढ़ोगे या आप पढ़ लोगे तो आपको जरूर फर्क पड़ जाएगा, क्योंकि आप ही पे दोस्तों सारी अब टिकी हुई है चीज़ें, है ना। तो देखो मैं आप लोगों को ये नहीं बोल रहा हूँ कि दिन रात लोगे रहो पढ़ाई में, अरे आराम से हो जाएगा सिलेक्शन यार, ज़्यादा लोड मत लो, पढ़ लो 4 से 5 तरीके का पढ़ो आप लोग चीज़ें। आप पता नहीं क्या सुबह से शाम अपने आप को लगाए रखते हो, पागल हो जाते हो। दोस्तों पागल होने से नहीं होता सिलेक्शन, ठीक है। ये बस कहानियों में अच्छा लगता है ये कि मैं 12 घंटे पढ़ा, 14 घंटे पढ़ा, भैया घर में लाइट आ रही है बंद करके मोमबत्ती जला के पढ़ रहे हो, <laughs> तो आप समझ रहे हो। तो थोड़ा सा इमोशनल मत हो, आराम से पढ़ो, 4 से 5 घंटे पढ़ो, क्वालिटी पढ़ो, आराम से सिलेक्शन होगा। सर बाकी का समय क्या करूँ, मेरा तो जीवन ही स्टूडेंट वाला जीवन है। तो भैया शरीर पे भी ध्यान दो, थोड़ा सा हेल्थ बनाओ, हेल्थ सही रहेगी, सब बढ़िया रहेगा। थोड़ा परिवार कमाओ ना, क्या दिक्कत है। बहुत सारे काम होते हैं जहाँ पर आप है ना फ्रीलांसिंग करके या भाई दिन के 1-2 घंटे का समय देखिए अपने लिए, भाई एटलीस्ट अपना खर्चा तो निकाल सकते हो, ठीक है। आ जाओ। तो ये चीज आपको समझ में आ गई कि सर ट्रांसफर ऑफ हीट कब होगा, कब होगा, कब होगा, टेम्परेचर के डिफरेंस की वजह से। देखो जैसे ये मान लो ये आपके पास में एक वार्मर ऑब्जेक्ट था, गर्म वस्तु थी, देखो उसका टेम्परेचर ज्यादा है ना, ये आप लोगों के पास में कूलर ऑब्जेक्ट थी, ठंडी वस्तु, इसका टेम्परेचर ज्यादा था। तो दोस्तों वार्मर से कोल्डर की ओर क्या होगा, हीट का ट्रांसफर होगा। हीट का ट्रांसफर होगा तो दोस्तों इसका टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा, जिसके पास में हीट जा रही है उसका टेम्परेचर ज्यादा होगा। तो दोस्तों जब दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाएगा, जब ऑब्जेक्ट सेम टेम्परेचर पे पहुंच जाएंगे, अब आप लोग बोलेंगे हीट का ट्रांसफर नहीं होगा। हीट के ट्रांसफर के लिए नेसेसरी कंडीशन ही क्या है, टेम्परेचर का डिफरेंस है, ठीक है।
सर समझ में आ गया हीट का ट्रांसफर, समझ में आ गया। लेकिन दोस्तों हीट के ट्रांसफर करने के भी अलग-अलग तरीके हैं। जैसे मैंने आपको बोला कि यार मुझे बीस रुपए दे दो, दोस्तों आप मुझे कई तरीकों से दे सकते हो। आप मुझे कैश ला के दे सकते हो, आप मुझे पेटीएम कर सकते हो, आप मेरे अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो, बहुत सारे तरीके हैं ना। या हो सकता है आपके कोई दुकान हो, मान लो समोसे की दुकान है, आप, आप समोसा बेचते हो बीस रुपए का, आपने मुझे एक समोसा ला के दे दिया, सर इसकी वैल्यू भी तो बीस रुपए है ना। तो कई तरीके हैं। वैसे ही दोस्तों हीट ट्रांसफर कई तरीके से हो सकती है। दोस्तों मेजरली आप लोगों के तीन मोड है, तीन तरीके हैं, तीन आप लोगों के वेज है जिसके माध्यम से हीट का ट्रांसफर होता है। एक है आप लोगों का कंडक्शन यानी चालन, एक होता है आप लोगों का कन्वेक्शन यानी संवहन, और एक होता है आप लोगों का रेडिएशन और विकिरण। दोस्तों मैं एक छोटी सी बात बताऊं क्या, गुरुजी आपसे अनुरोध है कि ट्रेड वाली एक या दो क्लास फ्री करवा दीजिए, क्योंकि हमें आइडिया लग जाएगा कि सर कैसा पढ़ा रहा है, हमें लगता है ऐसा करने से बहुत से लोग क्लास से जुड़ जाएंगे। आदित्य जायसवाल जी बोल रहे हैं गुरुजी हमें ज्ञान दे दिया आप दुनिया भर का, सर एक, एक दो क्लास फ्री लगा रहे हमको पता हो जाएगा, ज्ञान दे दिया। अबे क्लास फ्री है, जाके देख लो, मैंने बोला था एक क्लास फ्री है, इसका मतलब ये है बस आप बातें करने आते हो, पढ़ाई नहीं करते। दोस्तों बताओ हर ट्रेड की एक ही क्लास में, इसलिए तो मैंने आपके फ्री डाली कि देख लो भैया समझ में आया ज्वाइन कर लो, जाके देखते नहीं हो बस, सब आपके लिए सारी व्यवस्था करिए, टेंशन मत लो, ठीक है। अब दोस्तों एक क्वेश्चन ये है, हाँ मैं आपको कुछ बोल रहा था, देखो आपने मेरे को वो कर दिया, कंफ्यूज कर दिया। हाँ मैं कुछ बोल रहा था दोस्तों, एक्चुअली मैं कंडक्शन चालन में भी आपको समझा दूंगा। आपको लगा कि सर मुझे तो आ गया कंडक्शन क्या होता है, मेरे तो एग्जाम में क्वेश्चन बन जाएंगे। दोस्तों एक बार आप लोग पीवाईक्यू देखना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप लोग देखना। जब आप लोग इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे ना तो आप लोग परेशान हो जाओगे कि सर क्वेश्चन तो बन ही नहीं रहे, क्यों नहीं बन रहे, क्यों नहीं, नहीं बनेंगे दोस्तों, नहीं बनेंगे, आपको बेवकूफ बनाया जा रहा है और बेवकूफ मैं नहीं बना रहा, आप खुद बनते हो। दोस्तों कंडक्शन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कभी देखें जीवन में हीट एंड टेम्परेचर के, दोस्तों क्वेश्चन आ रहा है फोर इयर्स लो आपको आना चाहिए, तब जाके आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर पाओगे। सर ये फोर इयर्स लो क्या है समझाऊंगा ना, मैंने तो पढ़ा है पूरे कोर्स में, बेसिक इंजीनियरिंग के कोर्स में भी मैंने पढ़ा है, मैं आपको यहां पर भी पढ़ाऊंगा, तो ध्यान रखो, अच्छे से पढ़ो, कुछ भी मत पढ़ो। चलो दोस्तों पहले एक एक बेसिक समझाता है, कंडक्शन क्या है, कन्वेक्शन क्या है, रेडिएशन क्या है, फिर मैं आप लोगों को अंदर डिटेल में घुसेंगे हम लोग की कंडक्शन है क्या, ठीक है। आ जाओ। चलो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कंडक्शन यानी चालन की। दोस्तों मैं बहुत आपको आसान भाषा में समझा दूं क्या? अ, चलो सर बहुत आसान भाषा में समझाता हूं, देखो प्लीज मेरी बात को ध्यान से समझो, कंडक्शन है क्या, ठीक है। देखो जैसे मान लो अभी आपके पास में क्या है, ये आयरन की रॉड है, लोहे की छड़ है। दोस्तों आप लोग मुझे ये बताइए, ठीक है, लोहे की छड़ है। आप मुझे ये बताइए कि भाई कोई भी आप लोगों के पास में सब्सटेंस हो, पदार्थ हो, वो बहुत छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना होता है, जिसे आप लोग बोलते हैं एटम यानी परमाणु। सर इसमें भी क्या होंगे, बहुत सारे एटम यानी परमाणु होंगे। होंगे या नहीं होंगे? होंगे नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे सर। अब आप लोग मुझे एक छोटी सी बात बता दो प्लीज, जब आप लोग इसको हीट देते हो, इसको उष्मा देते हो, तो क्या ये वाला किनारा भी गर्म हो जाएगा क्या थोड़ी देर में? इसका मतलब हीट जो यहां थी वो यहां से कहां पर गई, यहां पर पहुंच गई। बात सही है क्या? बात सही है क्या? बिल्कुल सर बात सही है। आगे समझाओ सर। दोस्तों ये जिस अब अब सर ये कौन से तरीके से गई, कंडक्शन से गई, कन्वेक्शन से गई, रेडिएशन से गई? मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहले मैं समझाता हूं कंडक्शन क्या होता है, चालन क्या होता है। दोस्तों चालन मेथड में, कंडक्शन मेथड में जो हीट का ट्रांसफर होता है ना, वो किस वजह से होता है, आ, किस मोड से, किस कारण से होता है? एटॉमिक वाइब्रेशन की वजह से आ, या मॉलिक्यूलर वाइब्रेशन की वजह से। सर क्या होता है, देखो तो आपने इसको क्या दी, हीट दी, उष्मा दी। हीट देते ही भैया इसको आ गई मस्ती, ये जोश में आ गया, मेरे पास तो ये आ गया, हीट आ गया, तो ये नाचेगा done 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 done, तो ये नाच रहा ना, इससे कोई वाइब्रेशन बोला है, ये, ये नाचेगा, इससे जैसे ही टकराएगा तो ये भी नाचेगा, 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 ये भी नाचेगा। तो जो एनर्जी इनके, ये नाच रहे थे यानी इनके पास में एनर्जी थी, तो दोस्तों धीरे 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 एनर्जी यहां पर पहुंच गई, यानी हीट यहां से यहां पर पहुंच गई। दोस्तों इसी मेथड को बोलता है कंडक्शन यानी चालन। चालन क्या है, आप लोगों का एक मोड ऑफ हीट ट्रांसफर है, जिसमें क्या होता है, एटॉमिक वाइब्रेशन के तहत एक एंड से दूसरे एंड पे क्या जाती है, हीट जाती है। समझ में आ गई होगी आप लोगों को बात को, तो है ना, आ, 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 ये बात क्लियर है, ठीक है। अब दोस्तों एक चीज आप लोग समझो, यहां पर आप लोग समझो, आ, इसमें मैंने क्या बताया था, नहीं बताया, कोई बात नहीं है, ठीक है। इधर समझो एक बार और समझो आप मेरी बात को। अब मेरा क्वेश्चन ये है, मेरा क्वेश्चन ये है, जैसे मान लो ये आपके पास में थी लोहे की छड़, लोहे की छड़, ठीक है दोस्तों। एक हम लोग मान लेते हैं, मान लो लकड़ी की छड़, ये लकड़ी की है दोस्तों। दोनों को आपने हीट दी, इसको भी हीट दी, इसको भी हीट दी, बहुत बढ़िया। क्या दोस्तों ये वाला किनारा लोहे में जल्दी गर्म हो जाएगा क्या? लकड़ी में दोस्तों ये वाला किनारा गर्म होने में बहुत ज्यादा समय लगेगा, और होगा भी तो दोस्तों उतना ज्यादा नहीं होगा जितना यहां पर है। यानी आप लोग बोल सकते हो कि दोस्तों हर पदार्थ की अपनी अपनी कैपेसिटी है हीट को एक एंड से दूसरे एंड पे ले जाने पर। दोस्तों इसी कैपेसिटी को, इसी गुणवत्ता को हम लोग बोलते हैं थर्मल कंडक्टिविटी यानी ऊष्मीय चालकता। तो दोस्तों एक्चुअली में जितने भी मेटल्स होते हैं ना, उसमें क्या होती है, कैपेसिटी बहुत ज्यादा होती है, उनके एक एंड से दूसरे एंड पे हीट आसानी से पहुंच जाती है, और आप लोग बोल सकते हो मेटल्स की थर्मल कंडक्टिविटी, ऊष्मीय चालकता अच्छी होती है, जबकि लकड़ी की अच्छी नहीं होती। तो जिसमें हीट एक एंड से दूसरे एंड पे आसानी से पहुंच जाएगी उसको आप लोग बोलेंगे कि यार ये बहुत अच्छे कंडक्टर है, बहुत अच्छे चालक है। जिसमें नहीं पहुंच पा रही आप लोग बोलोगे कि यार ये है ना बैड कंडक्टर है, कुचालक आप लोग बोल, जिसमें बिल्कुल ही नहीं पहुंच रही, मतलब ही नहीं है, चुन्ना सा भी फर्क नहीं पड़ा, उसको बोलोगे इंसुलेटर यानी कुचालक। तो मैं बोल सकता हूं जितनी भी धातुएं होती है ना, मेटल्स जो होती है ना, वो हीट की अच्छी कंडक्टर्स होती है। दोस्तों क्यों होती है, कभी आपने कारण समझाया क्या? क्यों यार, क्यों बताओ, ऐसा क्या था लोहे की रॉड में, ऐसा क्या था जिससे ये किनारा गर्म करते ये किनारा तुरंत गर्म हो गया, जबकि लकड़ी में ऐसा नहीं हुआ? दोस्तों क्या कारण था मुझे बताओ। दोस्तों इसके दो कारण हैं, मेटल्स में दो कारण है। दोस्तों पहला कारण क्या है, मेटल जो होते हैं ना वो आप लोगों के सभी सॉलिड स्टेट में पाए जाते हैं, ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, ठीक है, पाए जाते हैं। तो सर इससे क्या फायदा होगा? इससे फायदा यह होगा कि इसके जो एटम्स है ना, इसके जो परमाणु हैं, इसके जो एटम्स हैं, इसके जो परमाणु है ना, वो आपस में बहुत अच्छी तरीके से जुड़े हुए रहते हैं। भाई एटम का जो शेप होता है वो फिक्स क्यों होता है? क्योंकि इसके एटम एक, एक अच्छे अरेंजमेंट में रहते हैं। तो अगर दोस्तों ये वाइब्रेट हुआ, ये वाइब्रेट हुआ टन टन, तो वाइब्रेशन तुरंत इसके पास में पहुंच जाएगा, टन टन। अगर ये हिला तो तुरंत पहुंच जाएगा इसके पास में। आप समझो ना यार, जैसे मान लो मैं यहां पर खड़ा हूं, मेरे ही जस्ट पास में कोई स्टूडेंट खड़ा है, अगर किसी ने मुझे धक्का दिया तो दोस्तों उसका प्रभाव स्टूडेंट पे भी पड़ेगा ना। अगर मान लो कोई स्टूडेंट मुझसे दूर खड़ा है, मैं यहां पर खड़ा हूं, अगर मुझे किसी ने धक्का दिया तो वही मेरे पे प्रभाव पड़ जाएगा, लेकिन उस स्टूडेंट तक वो प्रभाव नहीं जाएगा। तो पहला कारण क्या है कि यार ये जो मेटल्स होते हैं इतने अच्छे कंडक्टर क्यों हैं? क्योंकि ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। दोस्तों दूसरा कारण क्या होता है, मेटल्स में पाए जाते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स। क्या पाए जाते हैं? Free electrons. सर ये क्या होता है समझो दोस्तों, यहां पर एक इलेक्ट्रॉन बैठा है, बैठा है, आपने हीट दी, ये एटम तो वाइब्रेट कर ही रहा है, साथ में इस इलेक्ट्रॉन के पास भी एनर्जी आ गई। अब इलेक्ट्रॉन फ्री है, डोलता रहता है यहां से वहां, वहां से वहां, वहां से वहां, वहां से वहां। तो दोस्तों हीट ले जाने का काम ये भी कुछ करेगा। इसलिए दोस्तों मेटल्स जो होते हैं ना वो अच्छे कंडक्टर्स होते हैं। दोस्तों इसका कारण समझ में आ गया? जल्दी से दोस्तों मुझे बता दीजिए इसके दो कारण क्या होंगे। पहला कारण है इसकी सॉलिड स्टेट में पाया जाना, ठोस अवस्था में पाया जाना। दोस्तों दूसरा कारण क्या है, इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स का होना। चलिए, और दोस्तों जो भी सब्सटेंस, ठीक है, which does not conduct heat easily, easily नहीं कर पा रहे, उसको आप लोग बैड कंडक्टर बोलोगे, जिसमें बिल्कुल ही नहीं हो रहा उसको तो इंसुलेटर बोल दो, कुचालक बोल दो, बहुत बढ़िया। अब सर कुछ एग्जांपल बताओ ना इंसुलेटर के, इंसुलेटर के कुछ एग्जांपल बताइए। दोस्तों ग्लास, कांच जो होता है ना, उसका एक एंड गर्म करोगे दूसरा एंड गर्म नहीं होगा क्योंकि वो इंसुलेटर है। दोस्तों वुड हो गया, लकड़ी हो गया, देख लेना आप लोग, लकड़ी का एक किनारा गर्म करोगे दूसरे किनारे पे हीट पहुंचेगी नहीं, वो बहुत कम पहुंचेगी, ऑलमोस्ट इंसुलेटर है ये। ऊन, कांच, रबड़, ये सारे के सारे आप लोगों के क्या है, इंसुलेटर के एग्जाम्पल है।
क्लियर है, समझ में आ गई बात को? आई होप ये बात क्लियर है दोस्तों, कंटेंट में मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है, ठीक है। चलो तो सर क्या हम डेली लाइफ में भी कुछ कंडक्शन देखते हैं क्या? डेली लाइफ में कंडक्शन के एग्जांपल है क्या कुछ? अरे यार बिल्कुल है। आप लोग मुझे एक चीज बताइए, जो हम लोग भोजन पकाते हैं, जो बर्तन जो होता है वो क्या मेटल्स का बना होता है क्या? या तो हो सकता है एल्यूमिनियम का हो, या हो सकता है आप लोग लोहे का कोई बर्तन इस्तेमाल कर रहे हो, हो सकता है कुछ चांदी का कर रहे हो। दोस्तों ऐसा ही होता है क्या? देखो यार घर में जनरली एल्यूमिनियम के बर्तन इस्तेमाल किए जाते हैं। सर एल्यूमिनियम के क्यों किया जाता है? पहली बात तो मेटल है, मेटल अच्छा कंडक्टर है, उससे फायदा हो गया। दूसरी बात दोस्तों एल्यूमिनियम जो पड़ता है ना वो सस्ता भी पड़ता है, ठीक है आप लोग, और हल्का भी होता है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, तो एक जगह से दूसरी जगह पर सामान ले जाने में काफी ईजी होता है। सर अब कैसे कंडक्टर का काम, मतलब कैसे यहां पर हो रहा है सर, थोड़ा सा बताइए। आ जाओ मैं आपको बताता हूं। ये मान लो आपके पास में एल्यूमिनियम की क्या है, एल्यूमिनियम की क्या बोलते हैं दोस्तों आपके वहां पर? दोस्तों हमारे यहाँ तो देखो राजस्थान में जयपुर में भगोनी बोलते हैं, भगोनी मान लो जिसमें अपन खाना बनाते हैं ना, समझ पा रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? अ, कढ़ाई बोल, कढ़ाई, भगोनी, समझ गए मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? ठीक है। अब मान लो आपको क्या करना है, पानी गर्म करना है। लो भैया अंदर क्या है, blue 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 पानी है। दोस्तों अब समझो, ये देखो ये क्या है, ये आपका एल्यूमिनियम का बर्तन है। तो एल्यूमिनियम का बर्तन एल्यूमिनियम के एटम से मिलकर बना होगा, सही बात है। आपने क्या करी दोस्तों, इसको नीचे से हीट दी, हीट दोगे तो ये वाइब्रेट करेगा, डन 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 डन, ये पास वाले को वाइब्रेट करेगा, डन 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 डन, ये पास वाले को, तो जो हीट थी वो यहां से यहां पर आसानी से पहुंच जाएगी, पानी तक पहुंच जाएगी, पानी गर्म हो जाएगा। और हमको पता भी है मेटल अच्छा कंडक्टर है, तभी तो हीट को अपने में से गुजार के पानी तक पहुंचा दिया आराम से। क्लियर है क्या? तो इसके डेली लाइफ एग्जाम्पल क्या है यार, आप खाना पकाते हो वहां पर भी तो कंडक्शन हो रहा है, चालन हो रहा है, बहुत बढ़िया, ठीक है। कढ़ाई बोलते हैं, भगोना, लोहिया बोलते हैं, ओके, क्या बात है, कढ़ाई, भगोना, है ना, मैं समझ गया ना, मतलब मैं ये आपको समझाना चाहता हूँ, समझ में आना चाहिए आपको। चलिए अब दोस्तों दूसरा क्या है, कभी ये वाला काम किया है क्या? अरे कभी ये वाला काम किया है नहीं किया? दोस्तों इससे मैं याद दिलाता हूँ मेरे बचपन की। एक्चुअली में है ना, हम दो भाई हैं, मतलब मेरे से एक छोटा भाई है और मेरी दो सिस्टर है जो बड़ी थी, ठीक है। हम लोग चार भाई बहन थे, ठीक है, अभी भी है, ठीक है। अब स्कूल में आप लोगों को पता है जब कोई स्पेशल ओकेशन होता है, जैसे मान लो स्वतंत्रता दिवस या गणतंत्र दिवस, आपको पता है स्कूल में बड़े हर्षोल्लास से ये मनाए जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हमको स्ट्रिक्टली बोला जाता था कि भैया कपड़े अच्छे से धो के प्रेस करके, मतलब सभी को आपको पता है लेके जाना, ठीक है। अब क्या हुआ कि जो गर्ल्स की जो ड्रेस थी वो कुर्ता पजामा होती है, आप लोगों को पता है, और अपन बॉयज़ के पैंट शर्ट, ठीक है। तो क्या जो उनका वो था ना पजामा जो था उस पर प्रेस करनी थी, ठीक है, तो उस समय प्रेस होती नहीं थी, टू बी ऑनेस्ट मैं बताऊं तो, और प्रेस वाले की दुकान हमने देखा कि वो बंद हो गई थी। तो मेरी दीदी ने क्या दिमाग लगाया, जो भगोनी होती है ना, भगोनी, भगोनी में डाल दिए बहुत सारे कोयले, डाल दिया। अब पजामा रखा, उसके ऊपर ऐसे चला रही है, बोले इससे हो जाएगा, देखो देख। और दोस्तों वो ऐसा हुआ पजामा कि पजामा में हो गए छेद। तो उसके बाद में भैया जो पिताजी चल रहा है बोले कि क्या खर्चा कर दिया, इससे बढ़िया तो कुछ कर लेते अपन ये। तो ये काफ़ी ये था। तो आप लोगों ने भी दोस्तों आयरन तो करी होगी। अब आयरन में होता क्या है, देखो समझो मेरी बात को। देखो जब आप लोग कपड़े पर इस्त्री कर रहे हो तो हो क्या रहा है, जैसे मान लो ये आपकी आयरन है, ये मान लो ये आयरन है पूरी की पूरी। दोस्तों इसका जो बेस है वो लोहे का बना हुआ है। दोस्तों जो मेटल है वो एक बहुत अच्छा कंडक्टर होता है, तो मेटल में से हीट आराम से पास हो जाएगी, कि पास होके किसमें पहुंच जाएगी, कपड़ों पे पहुंच जाएगी। कपड़ों पे जब हीट पहुंचेगी तो दोस्तों उसके जो सल थे, है ना, जो सलवट वगैरह थी, वो क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। चलिए सर और बताइए ना। दोस्तों आप लोगों को पता है कि यार ये जो हमारे हत्ते होते हैं ना, हत्ते, ये किसके बनाए होते हैं, ये मेटल के नहीं बने होते हैं, क्योंकि दोस्तों मेटल अच्छे कंडक्टर होते हैं हीट के। जो हीट यहां पर जो हीट थी ना वो यहां पर पहुंच जाएगी, आपके हत्ते में पहुंच जाएगी अगर ये अच्छे कंडक्टर वाले पदार्थ से बनाए गए तो। तो आप लोग दोस्तों इसको किसके बनाते हैं, प्लास्टिक के बनाते हो आप, लकड़ी के बनाते हो, जिससे इसमें हीट नहीं जाए। इसमें हीट नहीं जाएगी तो आप लोग पकड़ सकते हो ना इसको आराम से। अरे समझ गए नहीं समझे, और समझाओ दोस्तों। क्या आप लोगों ने इसके बारे में सुना है क्या, इग्लू के बारे में किसने सुना है बताओ, इग्लू के बारे में मैं आपको बताऊं दोस्तों, ये जो कंटेंट है ना अपना पेड क्लास का कंटेंट है, बच्चे समझ गए होंगे ये, बट कोई नहीं, कभी कभी आपको झलकी दे देनी चाहिए कि कंटेंट बोलते हैं किसको, इसलिए बताओ ये सुना है क्या। एक्चुअली में दोस्तों आपने सुना होगा कि जहां पर बहुत ठंड होती है ना, वहां पर ऐसे बर्फ के घर बनाते हैं, बर्फ के घर बनाते हैं। दोस्तों ये बर्फ के घर होते हैं ना, स्नो हाउस, इसी को हम लोग इग्लू के नाम से भी जानते हैं। अब आप लोग हंसेंगे बेवकूफ, एक तो ठंड है, ऊपर से किसका घर बना रहे हैं, बर्फ का घर बना रहे हैं। दोस्तों समझो मेरी बात को, देखो आपने अंदर क्या करा, कुछ आग जलाई हाथ तपने के लिए या कुछ बनाने के लिए, बहुत बढ़िया। दोस्तों बाहर ठंड है तो बाहर का टेम्परेचर बहुत कम होगा, मान लेते हैं यार माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस है। यहाँ का टेम्परेचर क्या है, आपने आग लगा रखी है, जला रखी है, ठीक है, तो यहाँ का टेम्परेचर कितना है, मान लो दोस्तों 50 डिग्री सेल्सियस है। मैंने अभी आपको बताया हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की ओर हीट का फ्लो होता है। तो दोस्तों क्या हीट का फ्लो होगा, क्या हीट बाहर जाएगी, क्या जाएगी सर, दिक्कत हो गई ना। तो दोस्तों क्या करो, आप लोग बना दो आइस का ये। क्यों सर? दोस्तों आइस जो होती है ना वो क्या होती है, इंसुलेटर होती है, इंसुलेटर होती है, इंसुलेटर का काम करती है आइस। बर्फ की बात कर रहा हूं मैं, पानी की बात नहीं कर रहा। बर्फ जो होती है ना एक इंसुलेटर का काम करती है, तो ये हीट को पास ही नहीं दे, होने देगी। तो जो स्नो होती है, जो बर्फ होती है ना, वो काफी पुअर कंडक्टर होती है। अब आप लोग बोल रहे हो कि सर बर्फ का क्यों बना रहे हो, सर बर्फ का क्यों बना रहे हो, जो अच्छे इंसुलेटर उसका बनाओ ना यार। बर्फ यार वहां पर बर्फ ही बर्फ पड़ रही तो बर्फ आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। ले भाई बर्फ को लगा के भैया जो हमको प्रकृति ने दिया उसी का इस्तेमाल करके हमने अपना जुगाड़ कर लिया, जुगाड़ू आदमी हम। क्लियर है क्या? एक जना बोल रहा है, क्या नाम है इनका, Sudipta Das, B S E D book लेकर आए। एक बात तो मुझे समझ में लगा कि यार मेरे को गाली बक रहा है कि भाई बुक लेकर आ। आप समझ में आ गए हो किसकी बात कर रहे हैं, Basic Science and Engineering. ऐसे खुल के लिखा करो, मेरे को डर लग जाता है कि यार मेरे को गाली क्यों दे रहे हो, बिना मतलब मैंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं। ठीक है चलो आगे। तो लिख रखा है इन्होंने B S E D book लेकर आए, अब समझ में आ गया वो basic science and engineering drawing की बात कर रहे हैं वो। चलो आ जाओ। चलिए दोस्तों नेक्स्ट हम लोग बात करें कन्वेक्शन यानी संवहन। सर एक चीज और ध्यान रखना, कंडक्शन मेथड से हीट ट्रांसफर सॉलिड में ही होगा, ठोस अवस्था में ही होगा, ठीक है, लिक्विड और गैस में नहीं होता। क्यों? क्योंकि गैस के जो पार्टिकल्स है वैसे इतने दूर दूर है, अगर ये वाइब्रेट करा भी तो पास वाले को टक्कर दे पाएगा क्या नहीं दे पाएगा। तो कंडक्शन का जो मेथड है ना, जहां पर वाइब्रेशन की वजह से एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे हीट का ट्रांसफर हो रहा है, वो लिक्विड और गैस में बैठ नहीं पाएगा क्योंकि उसके एटम ऑलरेडी दूर पे है, ठीक है। बात करता है कन्वेक्शन। दोस्तों कन्वेक्शन में होता क्या है बेसिकली, ऐसे समझो बहुत आसान भाषा में कि मान लो एक कंटेनर है, इस कंटेनर में आपने क्या भर रखा है, पानी भर रखा है, नीचे से आप लोग गर्म कर रहे हो, ठीक है। तो दोस्तों ये जो वॉल थी ना, वॉल, ये कंटेनर की वॉल मान लेते हैं हम लोग, ये कंटेनर की वॉल हो गई आपकी, ठीक है, कंटेनर की वॉल आ गई, ये कंटेनर की वॉल आ गई, ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गई बात को, ठीक है, ठीक है। दोस्तों जब आपने इसको हीट दी तो कंडक्शन मेथड से, चालन विधि से इसमें से हीट पास होके इसमें पहुंच गई, लेकिन पूरा पानी गर्म कैसे होगा, ठीक है, इस पानी में आपस में हीट कैसे पूरा ट्रांसफर होगी समझो। देखो एक्चुअल में क्या होगा, जो पानी की जो लेयर जो नीचे होगी, बॉटम, बिल्कुल बॉटम में होगी, वो मेटल के कांटेक्ट में आएगी, उसका टेम्परेचर क्या होगा, बढ़ेगा। दोस्तों टेम्परेचर ज्यादा होने की वजह से उसकी डेंसिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, घनत्व कम हो जाएगा, वो हल्की हो जाएगी। हल्की चीजें ऊपर उठती है तो नीचे लेयर जाएगी ऊपर और ऊपर वाली जाएगी नीचे, ठीक है। फिर वो गर्म होगी, इसका टेम्परेचर बढ़ेगा, डेंसिटी कम होगी, हल्की होगी, ये जाएगी ऊपर, ऊपर वाली जाएगी नीचे। तो कुल मिला के दोस्तों इसके सर्कुलेशन की वजह से सब जगह क्या पहुंच जाएगी, हीट पहुंच जाएगी। दोस्तों इसी मेथड को बोलता है कन्वेक्शन यानी संवहन। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या बताओ? तो कन्वेक्शन यानी संवहन। एक जना बोल रहा सर बर्फ पिघलेगी नहीं क्या? अरे तो बर्फ में आग थोड़ी लगा रहे हो यार, ये देखो, ये देखो आग यहां तक ही तो कहां गया वो, सॉरी मैं आगे पहुंच गया, ठीक है। आग यहां तक ही तो है, अब यहां पर थोड़ी लगा रहे हो आप, यहां पर तो मेल्ट हो गई, अंदर है वो तो यार, क्लियर है। चलो आ जाओ। हाँ हाँ, कन्वेक्शन की बात समझ में आ गया। तो कन्वेक्शन में आप लोग बोल सकते हो एक्चुअली में एक्चुअल मूवमेंट होता है, यहां पर एक्चुअल मूवमेंट होता है मॉलिक्यूल्स का। भाई कंडक्शन में क्या हो रहा था, कंडक्शन में क्या हो रहा था, जैसे मान लो ये लोहे की रॉड है, यहां पर गर्म करा, यहां पर जा रही, तो यहां के जो एटम है ना वो अपनी जगह ही रह रहे थे, अपनी ही जगह वाइब्रेट कर रहे थे, खुद उठ के वहां पर नहीं जा रहे थे। बट यहां पर क्या होता है, एक्चुअल मूवमेंट हो रहा है। तो दोस्तों एक्चुअल मूवमेंट की वजह से जो हीट का ट्रांसफर हो रहा है इसे ही बोलते हैं कन्वेक्शन यानी संवहन। अब आप मुझे बताओ कि इस वाले मेथड से हीट ट्रांसफर किस में हो सकती है, सॉलिड में हो सकती है कि नहीं हो सकती? क्योंकि सॉलिड के पार्टिकल तो फिक्स होते हैं, ये थोड़ी एक जगह से उठ के दूसरी जगह चल जाएंगे, नहीं। तो कहां कहां पर ये हो सकता है दोस्तों, एक तो लिक्विड में हो सकता है, ठोस, सॉरी तरल में हो सकता है और गैस में हो सकता है, ठीक है क्या। चलिए सर इसके कुछ एग्जाम्पल बताएंगे। आ, दोस्तों आप लोग जानते हैं क्या लैंड ब्रिज और सी ब्रिज ज्योग्राफी में पढ़ा है आपने? अरे ज्योग्राफी में पढ़ा है या नहीं पढ़ा बताओ। सर इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा वाले कौन सी ट्रेड ले सकते हैं? इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रिशियन ट्रेड का कोर्स ले लो आप, है ना, आप इलेक्ट्रिशियन ट्रेड सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों जानते हो क्या लैंड ब्रिज क्या होता है और सी ब्रिज क्या होता है? इसको क्या बोलते हैं हिंदी में बताओ, मुझे नहीं आती ज्योग्राफी, जल्दी से हिंदी में बताओ क्या बोलते हैं इसको, जल्दी से बताओ हिंदी में क्या बोलते हैं। अरे हिंदी में बताओ, पढ़ा ही नहीं पढ़ा? अरे दोस्तों हिंदी में पढ़ा है या नहीं पढ़ा? नहीं पढ़ा, ज्योग्राफी में नहीं पढ़ रखा आपने यार, ये तो बहुत मतलब कहीं कहीं ना कहीं तो पढ़ा होगा। अच्छा स्थल समीर बहुत बढ़िया, स्थल समीर, समुद्री समीर बहुत बढ़िया। देखो एक दो लोग बता रहे हैं, मतलब वो अच्छे से पढ़ते हैं वो, ठीक है, आ जाओ, बहुत बढ़िया। देखो दोस्तों, देखो सर क्या दिखा रहे हो बताओ। देखो मैं एक चीज समझा रहा हूं, दूसरी चीज आप अपने आप समझ लेना। देखो रात के समय बात करें, दिन के समय बात करें, सर दिन के समय बात कर लो आप तो, आप इसको भूल जाओ आप लोग, है ना, इसको भूल जाओ, केवल इसमें ध्यान रखो, ठीक हो।
दोस्तों दिन का समय ये क्या है, जमीन है हमारी, ठीक है, मिट्टी रोड वाली। दोस्तों क्या ये वार्म होगी क्या? बिल्कुल सर वार्म होगी, बहुत बढ़िया। दोस्तों बात करते हैं समुंदर की, ठीक है, ठीक है। अब होगा क्या, देखो समुंदर में जब ये सूर्य का प्रकाश पड़ेगा दिन का समय, तो यार ये वाष्प बनेगी, ठीक है, वाष्प बनेगी नहीं बनेगी, क्लियर है क्या? अच्छा वाष्प का चक्कर नहीं बनाना, अपन को हीट वाला वो करना है। देखो देखो क्या होगा कि यहाँ पे ये क्या होगी, बहुत ज़्यादा गर्म होगी, तो यहाँ की जो एयर होगी जब उसके कांटेक्ट में आएगी तो उसका टेम्परेचर क्या होगा, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। दोस्तों जब भी किसी का टेम्परेचर बढ़ता है तो उसकी डेंसिटी क्या होती है, कम होती है, वो हल्की होती है। तो कुल मिला के आप लोग बोल सकते हो जो वार्म एयर है ना, गर्म जो हवा है वो क्या होगी, ऊपर उठेगी, ऊपर उठेगी, ऊपर उठेगी, ठीक है। फिर कुल मिला के क्या होगा, यहाँ की जो ठंडी हवा है देखो वहां पर ऊपर उठ जाएगी, यहां पर क्या हो जाएगा, लो प्रेशर हो जाएगा। कोई भी चीज हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर आती है तो यहाँ की जो ठंडी हवा है वो इधर जाएगी, फिर वो गर्म होगी ऊपर उठेगी। तो यहां पर भी तो बेसिकली एक प्रकार से कन्वेक्शन ही हो रहा है, क्योंकि एक्चुअल ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है क्या सर? कपड़ा हो, कपड़ा तो छेद हो जाता है, बर्फ क्यों नहीं पिघलेगा? अच्छा एक चीज मुझे बताओ, आपने यहां पर हीट लगा, लाइटर जला रखा है, लाइटर। दोस्तों मैंने यहां पर लाइटर जलाया, मेरा कपड़ा मेल्ट हो गया क्या? कपड़े में छेद हो गया क्या? लाइटर यहां जला रखा हूं मैं, हैं, लाइटर यहां जला रखा हूं, कपड़े में छेद हो जाएगा क्या? आप तो ये बात कर रहे हो कि सर घर में है ना चाय बन रही है, गैस जल रही है, घर क्यों नहीं जला सर? क्या क्वेश्चन पूछते हो यार, वो गलती एग्जांपल दे दी एक लोग का, ठीक है। चले आगे आ जाओ दोस्तों, और डेली लाइफ में बताओ कन्वेक्शन। यार देखो गर्म हवा के जो गुब्बारे होते हैं ना, इसमें जो हीट का ट्रांसफर होता है ना, ये भी कन्वेक्शन के द्वारा ही होता है, ठीक है। ये सारे इसके एग्जाम्पल है दोस्तों। रेफ्रिजरेटर में भी क्या होता है आप लोगों को पता है, जो इसमें गर्म हवा होती है बाहर जाती है, ठंडा हवा अंदर, अंदर जाती है, ये भी पूरा का पूरा कन्वेक्शन ही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं रेडिएशन। सर रेडिएशन क्या है, बहुत आसान भाषा में समझो, कोई भी हॉट बॉडी होती है ना, हॉट बॉडी का मतलब, अरे वो नहीं समझो, हॉट बॉडी का मतलब जिसका टेम्परेचर ज्यादा हो, फिजिक्स पढ़ रहे हो आप, ठीक है ना, बॉलीवुड की मूवी नहीं देख रहे। देखो हॉट बॉडी का मतलब क्या है, जिसका टेम्परेचर ज्यादा है। जैसे मान लो किसी का टेम्परेचर बहुत ज्यादा 300 डिग्री सेल्सियस है, तो जब भी किसी का टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है ना, वो अपने अंदर से क्या निकालती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव निकालती है। सर ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होती है, ऐसी वेव जिनको आगे जाने के लिए किसी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती, वैक्यूम में से भी चल सकती, ठीक है। दोस्तों जब ये जाएगी ना, अपने साथ में क्या लेके जाती है, हीट को लेके जाती है, अपने साथ में एनर्जी को लेके जाती है। अब मान लो आप यहां पर खड़े हो, तो जब ये वेव आपके पास में आएगी ना, आपसे टकराएगी, तो आप पे क्या कर देगी, वो हीट को रिलीज कर देगी। तो दोस्तों हीट बेसिकली कहां से, यहां से यहां पर पहुंच गई, तो इस मोड को आप लोग क्या बोलते हैं, रेडिएशन बोलते हैं। रेडिएशन क्या है, बेसिकली वेव के माध्यम से हीट का एक जगह से दूसरी जगह पर जाना।
अब दोस्तों रेडिएशन मेथड से हीट ट्रांसफर कहां पर होता है? जो बहुत हाई टेम्परेचर पे कोई बॉडी होती है, जैसे सन का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है तो उससे जो हमको हीट मिल रही है वो रेडिएशन मेथड से मिल रही है। कोई भट्टी है, फर्नेस जानते हो ना, भट्टी, कोई दोस्तों भट्टी है, जब आप लोग इससे दूर खड़े रहोगे तब भी आपको गर्म का एहसास होता है क्या? क्योंकि दोस्तों इसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, इसके अंदर से रेडिएशन निकल रहे हैं, वो आपके ऊपर आएंगे तो आपको भी गर्मी का एहसास होगा। तो रेडिएशन बेसिकली क्या है आप लोगों का, अ, विकिरण द्वारा, मतलब रेडिएशन बेसिकली वेव्स के माध्यम से हीट का एक माध्यम से एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचना। जैसे आप लोगों को पता है ये सन है, सन से जो भी आप लोगों की हीट आ रही है वो रेडिएशन मेथड से तो आ रही है, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, अपने अंदर से क्या निकालेगा, रेडिएशन निकालेगा। रेडिएशन क्या है सर? कुछ भी नहीं, एक प्रकार की वेव्स है। तो ये वेव्स अलग-अलग जगह जाएगी, सरफेस के द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती है लगभग इक्यावन प्रतिशत। दोस्तों जो क्लाउड्स वगैरह होते हैं उनके द्वारा उन्नीस प्रतिशत तक एब्जॉर्ब कर ली जाती है। दोस्तों जो क्लाउड्स होते हैं ना वो कुछ एब्जॉर्ब नहीं करते, टकरा के वापस भेज देते हैं, तो बीस परसेंट के आसपास रिफ्लेक्ट हो जाती है। क्लियर है क्या? जो सरफेस होती है ना वो भी नहीं है सारी की सारी एब्जॉर्ब करती है, जब इस पर टकराती है कुछ इससे भी रिफ्लेक्ट हो जाती है चार परसेंट। ठीक है, तो वो एक अलग चीज हो गई है। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए यार इतना रखता हूं मैं। अब हम लोग बात करेंगे, मैं आपको बोल रहा हूं कंडक्शन पूरा नहीं हुआ, आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के देख लेना, फोर ईयर्स लो से क्वेश्चन पूछे गए हैं। किस किस को आता है फोर ईयर्स लो? अगर आपको फोर ईयर्स लो आते हैं तो आप लोग क्वेश्चन कर पाओगे, वरना दोस्तों आप आधा अधूरा पढ़ रहे हो। फोर ईयर्स लो आपके बताऊं कैसे क्वेश्चन आए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, ठीक है। ये मान लो ये एक वॉल है, दीवार है, बहुत ठंड है, तो बाहर जैसे मान लो ये आपका कमरा है, समझ गए, ये आपका कमरा है। अब दोस्तों इस कमरे की वॉल को अज्यूम करो, इस वॉल को दोस्तों ठंड का समय है, बाहर का टेम्परेचर बहुत कम है, मान लो दस डिग्री सेल्सियस है, अंदर आपने कुछ हीटर वगैरह लगा रखा है, अंदर का टेम्परेचर तीस डिग्री सेल्सियस है, तो ये जो इंटरनल वॉल होगी इसका टेम्परेचर है थर्टी डिग्री सेल्सियस, ये वाली जो वॉल है इसका टेम्परेचर है टेन डिग्री सेल्सियस। तो दोस्तों हीट का फ्लो होगा ना, तो आप लोगों से पूछा जाता है टोटल दस सेकंड में कितनी हीट ट्रांसफर हुई, तो हो तो कंडक्शन मेथड से रहा है, लेकिन निकालोगे कैसे? तो उसके लिए हमारे पास में फोरियर लॉ है। फोरियर लॉ बताता है हीट का जो ट्रांसफर होता है वो कैसे होता है, minus K A del T by del X है ना, ऐसे करके हम करेंगे, ए, अलग से एक वीडियो बना दूंगा फोरियर लॉ पर, टेंशन मत लो। क्लियर है? चलिए तो दोस्तों आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, बाकी चीजें करेंगे कल, है ना। रोज मैं आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ मैं डालूंगा। मैंने बेसिक आपको बता दिया हीट का, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन का, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं एक बहुत सी इंपॉर्टेंट बात जिसका आप लोग, अ, ये क्या हो गया, ठीक है, तो ये आप लोग देख सकते हो बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, एडमिशन ओपन कर दिया। टारगेट ये रखना भैया 40 आउट ऑफ 40, क्योंकि सीबीटी 2 के मार्क्स जुड़ेंगे।
क्वालिफाई नहीं है, टारगेट शानदार होना चाहिए 40 आउट ऑफ 40। सर आप किस प्रकार से मदद कर सकते हो, पूरे प्रॉपर एनिमेशन क्लासेज है स्मार्ट बोर्ड पर, तो आप लोग चीजें विजुअलाइज कर पाओगे, आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, क्लास ये पूरी हो चुकी है, तो आपको हर एक क्लास टेंशन मत लीजिए, रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगी, मजा आप लोगों को आ जाएगा। ठीक है, हर एक टॉपिक और कॉन्सेप्ट कवर किया गया है, एक साल की वैलिडिटी है, जिस दिन कोर्स लोगे, आज लोगे, आज से एक साल तक है। कंटेंट बाइलिंगुअल है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, हर चैप्टर के आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलेंगे, आप लोग देख ही सकते हो यार, है ना। कंटेंट में कहीं पर भी कोई मतलब म-, दिक्कत हो ही नहीं सकती। ठीक है, शानदार है। अब दोस्तों आप लोगों को ज्वाइन कैसे करना है, प्ले स्टोर पे जाइए, Science Magnet App को इंस्टॉल कर लीजिए। जब आप लोग इंस्टॉल कर लोगे, रजिस्टर कर लोगे, अपने नाम पता सब डा-, मतलब जो भी पूछता है वो डाल दोगे, तो इसमें जाना कोर्स वाले सेक्शन में। कोर्स वाले सेक्शन में आपको सारा मिल जाएगा। Basic Science and Engineering का करोगे, Basic Engineering का मिल जाएगा। अगर आपको कोई ट्रेड चाहिए, मान लो फिटर ट्रेड का चाहिए, डीजल मैकेनिक का चाहिए, इलेक्ट्रिशियन का चाहिए, जब आप लोग अंदर जाएंगे तो बाय नाउ आप लोग कर लीजिएगा। जैसे ट्रेड का कर रहे हो तो बाय नाउ कर लीजिएगा, सबकी अपनी अपनी प्राइस है। ट्रेड की सात सौ निन्यानवे रुपए है, तो जब बाय नाउ करोगे ना, यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा पे ऑनलाइन का, पे ऑनलाइन कर लीजिएगा। करते ही आप लोगों का कोर्स खुल जाएगा। कोई भी दिक्कत आ रही है इस नंबर पे कॉल कर लो, अभी कर लो, ठीक है, 7374019437। और दोस्तों एक और विशेष बात, विशेष बात यह है कि जो लॉन्चिंग है वो है अपनी 15 अगस्त को सुबह 10 बजे बुक की लॉन्चिंग। ठीक है, thank you so much. Video कैसा लगा, क्लास कैसे लगी, अपने वैल्यूएबल कमेंट जरूर करें और सेशन को लाइक शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Bye bye.